देखो भैया, बहुत लोग पूछते हैं एब्सर्डिज्म क्या है, एब्सर्डिटी है क्या, कामू कहना क्या चाह रहे थे भैया, ये बंदा कह क्या गया। तो इन अ नटशेल एब्सर्डिज्म देखो भैया ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसमें albert camus कह रहे हैं कि इंसान चाहे ना चाहे वो सवाल उठाएगा अपनी एग्जिस्टेंस पे, हम यहाँ क्यों हैं, किस लिए हैं, क्या कर रहे हैं। लेकिन उस सवाल का जवाब ना तो साइंस दे सकता, ना तो philosophy दे सकती, ना तो थियोलॉजी दे सकता कि हम यहाँ क्यों हैं। सब हवा में बातें कर रहे हैं, सब किताबों में बातें कर रहे हैं, हवा में बातें कर रहे हैं, किसी के पास कोई ठोस पुख्ता सबूत नहीं है। लेकिन फिर भी हम मीनिंग ऑफ लाइफ ढूंढ रहे हैं, फिर भी हम पीछे पड़े हुए हैं। जैसे मिथ ऑफ sisyphus किताब में वो पत्थर चढ़ाना ऊपर जाता है, लेकिन पत्थर रोल होके नीचे आ जाता है, नहीं चढ़ पाता, उसको नीचे आते हुए देखता है, लेकिन फिर भी उसको निराश होके वापस उसको ऊपर धकेलने की कोशिश करता है। कोई निराश है, कोई मोटिवेटेड है, लेकिन हर कोई meaning of life, purpose of life ढूंढ रहा है जो कि है ही नहीं, लेकिन फिर भी हम ढूंढ रहे हैं क्योंकि हमारी हार्ड वायरिंग के अंदर है। यही है एब्सर्डिज्म, यही एब्सर्डिटी। ना होते हुए कोई चीज़ होना और उसको बना लेना, बल्कि पता है कि वो है ही नहीं, इसी को कहते हैं the absurd, the idea of absurd. यही है पूरा एब्सर्डिज्म का कॉन्सेप्ट कामू का। तो भैया क्या हालचाल, क्या चल रहा है? होपफुली सबका सब कुछ ठीक चल रहा होगा, ज़िंदगी में कोई परेशानी नहीं हो रही होगी, अच्छे दिन कट रहे होंगे। आज बात करेंगे हम लोग albert camus के ऊपर, ठीक है। और उसके ऊपर बात करने से पहले अगर निराश हो अपने दिन को लेके कि कुछ हो नहीं पा रहा, एक परफेक्ट डे का इंतज़ार कर रहे हो, कल से भैया सब कुछ परफेक्ट होगा, परफेक्ट डाइट, परफेक्ट शेड्यूल, तभी मैं करूँगा, तो तुम कभी कुछ नहीं कर पाओगे। चाहे इतना सा करो, चाहे अगर तुमने जिम जाने का प्लान बनाया है और नहीं जा पा रहे जिम, कल करूँगा, परफेक्ट डे, परफेक्ट डे कर रहे हो, कोई नहीं मेरे बच्चे, उठाओ फ़ोन, उठाओ, सिर्फ देखो नियरेस्ट जिम टू मी, वो भी एक प्रोग्रेस है। नीचे जाओ, ट्रेनर नहीं मिल रहा, वॉक करना शुरू करो, कोई बात नहीं, ठीक है। थोड़ा बहुत हम स्टार्टिंग में आप ज्ञान देने की कोशिश करते हैं, क्योंकि डीएम में लोग आते हैं सिर्फ फिलोसफिकल चीज़ें नहीं, बहुत प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं लाइफ में, तो होपफुली जो भी ये सुन रहा होगा प्रॉब्लम्स जिनकी थी उनको मदद मिलेगी। आज हम बात करेंगे भैया albert camus के पैराडॉक्स की। क्या कह रहा था albert camus और पैराडॉक्स कहाँ क्रिएट हो रहा था। albert camus ने कहा कि भैया देखो, एरिस्टोटलियन मेटाफिजिक्स जो है, एरिस्टोटलियन मेटाफिजिक्स जो है उसमें एक कांड हो रहा है बहुत गलत। उसमें एक सवाल पूछा जा रहा है, what is existence, क्यों है, किस लिए है, क्या कर रहे हैं, कहाँ जाएंगे, दोस्तों से मिलना, पार्टी में जाना, क्यों पार्टी करनी है भैया तुम्हें ये बताओ, सवाल का जवाब दो, पार्टी क्यों करनी है।
क्या पर्पज़ है, क्या मीनिंग है? दोस्तों को खुश करना है, मज़े लेने हैं, एक डोपामिन हिट लेना है, क्या है तुम्हारा पर्पस? भैया देखो, जो भी पर्पस है उसका कोई सोल्यूशन नहीं है, ना तो उसका कोई मीनिंग है। यहाँ क्रिएट होता है पैराडॉक्स। कैसा पैराडॉक्स? डायग्राम के थ्रू समझते हैं। इंसान चाहते हुए भी ना चाहते हुए मीनिंग ढूंढने की कोशिश करता है, क्या मीनिंग है, ठीक है। आगे बढ़ता है, आगे बढ़ता है, आगे बढ़ता है, उसको दिखता है कि भैया यहाँ तो नो मीनिंग है, कोई मीनिंग ही नहीं है, इसका कोई मीनिंग ही निकल के नहीं आ रहा। लेकिन चूंकि इंसान की फितरत है तो वापस मीनिंग ढूंढता है। तो ये हो गई तुम्हारी, यहाँ पे आ गया फितरत, नेचर। ये इंसान की नेचर है, हमारे डीएनए में, हमारे भेजे में इनकोडेड है ये फितरत। तो ये एक पैराडॉक्स है, लूप घूम रहा है, घूम रहा है, घूम रहा है। तो इन्होंने यहाँ पे इसी को दिया कि भैया साइंस ले लो तुम, कोई टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट ले लो, कोई ये सवाल का जवाब देना नहीं चाहता है, ना दे, क्योंकि दे ही नहीं सकता। क्यों लोग, भैया तुम बात कर रहे हो हमने क्वांटम पार्टिकल, हाँ ठीक है, एक सरफेस लेवल पे हम सब मीनिंग ऑफ लाइफ ढूंढ रहे हैं, नहीं हमको एलियन चाहिए, हैं, हमको जानना है इससे क्या होता है, हमको मार्स पे जाके बसना है। क्यों बसना है भाई, किस लिए बसना है? इसलिए बसना है, ओवर पॉपुलेशन हो रही है, दिक्कत हो जाएगी, यहाँ जाना है, वहाँ जाना है, ये करना है, वो करना है। अरे भैया भग रहे हो, असली सवाल है क्यों हो यहाँ, किस लिए हो यहाँ, कहाँ जाओगे यहाँ से, क्या है इन सब का मीनिंग, पर्पस क्या है। उससे तुम साइलेंट हो क्योंकि तुम्हें पता है, जैसे sisyphus पत्थर ऊपर चढ़ा रहा है पहाड़ी के, चढ़ाते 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 एक पॉइंट पे उसको लगा वो पहुंच जाएगा, लेकिन पत्थर रोल हो गया, वो साइड हट गया। फिर पत्थर के सामने खड़े रहोगे, दब के ख़त्म, चिपटा पूरा कचुम्मड़, पत्थर से हट गए, साइड हट के तुम नीचे देख रहे हो, अरे ये तो साला वापस पहुंच गया ज़मीन पे, कोई बात नहीं, अब इससे ऊपर पहुंचाने की कोशिश करूंगा, फिर तुम लग जाते हो। लेकिन उस पत्थर का भार इतना है कि भैया वो पहाड़ी के पार ही नहीं पहुंच पा रहा, या पहाड़ी के ऊपर ही नहीं पहुंच पा रहा। अब वो पत्थर हटाओ या खुद को हटाओ, जो खुद को उठा लेता है, हटा लेता है, जो कि सुसाइड के ऊपर बात करी हुई है, जो खुद को हटा लेता है वो भैया मतलब इनमें से खुद पत्थर के नीचे आ जाता है। तो कोई बात नहीं, तुमको लग रहा है कि भाई हाँ हमको शांति मिल गई, लेकिन तुमने आधी रेस तुम वहीं हार चुके हो। तो इन्होंने कहा कि ऐसे ही साइंस बचने की कोशिश करता है क्योंकि जवाब ही नहीं है। और इसी के बारे में कामू ने कहा कि देखो ऐसा है मेरे बच्चों, सीन सिंपल है, इस सवाल का कोई जवाब है नहीं, तो इस सवाल का कोई जवाब नहीं है, उसकी परेशानी के साथ जूझना जीना सीखो। इसको इन्होंने नाम दिया इररिजॉल्वेबल एम्प्टीनेस। एम्प्टीनेस, कोई रेजोल्यूशन है नहीं इसका, ऐसा खालीपन है, ऐसा खोखलापन है, ऐसा वर्ड है जिसको कोई भर नहीं सकता, तो इसके साथ जीना सीखिए।
ये सफरिंग जो आ रही है उसमें जीना सीखिए। मौत इसका सोल्यूशन नहीं है, मौत एक हार है। मैंने एब्सर्डिज्म के कॉन्सेप्ट में लेक्चर में इसके बारे में बात करी हुई है, विस्तार से सीखिए। और इसी को इन्होंने नाम दिया दी एब्सर्ड, और यही था इनका पैराडॉक्स जिससे निकल के इनका आ रहा था कॉन्सेप्ट दी एब्सर्ड। तो यही था इनका पैराडॉक्स। छोटा सा एक 7-8 मिनट का लेक्चर रखना था, ठीक है, इतना ही था। अच्छा लगा हो तो चलो भैया अब हम चलते हैं, आप भी चलिए, चलो लग जाओ काम पे।